अगर आपको दो लग लग function का Laplace inverse पता है तो उसके product का Laplace inverse हम convolution theorem से निगाल सकते हैं so मैं आपके सामने एक theorem का statement लेता हूँ फिर आपन question पर आता है so convolution theorem क्या बोलती है कि if Laplace inverse of Fs is equal to Ft and Laplace inverse of Gs is equal to Gt then product of Laplace inverse of Fs dot Gs is equal to 0 से T हम यहाँ पर U रखते हैं और यहाँ पर क्या रखते हैं T minus U into D U या फिर इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि Laplace inverse of Fs star Gs 0 से T हम यहाँ पर U रख सकते हैं मतलब पहले यहाँ पर U रखते हैं और यहाँ पर क्या रखें F T minus U into D U So, दोनों मेंसे जो भी आप यूज करना चाहें दोनों एक ही बात है हमने यहाँ पर U रख दिया यहाँ T minus U रखा मतलब आप आगे पिछे कैसे भी इसको कर सकते हैं मैं एक example समझाना चाहता हूँ कि अगर आपसे यह पूछा जाए कि find the Laplace inverse of 1 upon S square into S plus 4 यह एक example आपके पास अगर आपसे यह पूछा जाए कि यह आप इसका मैं S square plus 4 लिग लेता हूँ जदा अचाहरे आपसे यह पूछा जाए कि इसका Laplace inverse कैसे निकालेंगे तो मैंने आपको लास्ट ताइम पे division property में सिखा है था कि इसका कैसे निकालते है पड़ा अगर इसका convolution theorem से निकालना है तो क्या करेंगे हम जानते है Laplace inverse of 1 upon S square कितना होता है T होता है then Laplace inverse of 1 upon S square plus 4 कितना होता है sine 2T upon 2 होता है अब हमें क्या अगरना इन दोनों के product का Laplace में मतब आपको निकालना है Laplace inverse of S square into S square plus 4 तो क्या आगा concept 0 से T यहाँ पे हम U रखते हैं और यहाँ पे हम क्या रखते हैं 2 T minus U upon 2 into D clear अब हम इसका यहाँ पे सब भी कर सकते हो कि मैंने यहाँ पे U रखा और यहाँ पे T minus U रखा आपके इच्छा है कि नहीं सर मेरको इसकी जगाए U रखना है तो आप यह भी कर सकते हो क्या लिखेंगे यहाँ पे यहाँ पे U रखेंगे और यहाँ पे क्या रखेंगे T minus U product में into D U चलो मैं इससे बता देता हूँ कैसे करेंगे न तो क्या होगा यहाँ पे दियान दीजे 1 by 2 हम यहाँ पे by part integration करेंगे हना highlight लगाएंगे तो क्या होगा देखो T minus U को छोड़ा then sin 2 U D U minus जिसको छोड़ा उसका क्या होता है यहाँ पे differentiation into D U upon D U then sin 2 U D U then D U and limit 0 से T then 1 by 2 sin 2 U का कितना होता है minus का cos 2 U upon 2 into T minus U product में और इसका definition 1 होगा उसका 2 बार करेंगे sin का होगा minus का cos और cos का होगा वापे sin 2 U upon 4 limit 0 से T अब आब इसके limit रखेंगे तो जहाँ पर U है वाँ क्या रखेंगे T रखेंगे so जहाँ पर भी U है वाँ T रखेंगे तो T minus T क्या हो जाएगा 0 यहाँ पर क्या होगा यह sin 2 T upon 4 minus जहाँ पर U है वाँ 0 रखेंगे तो क्या होगा cos 0 कितना होता है 1 by 2 जहाँ U है वाँ 0 रखेंगे तो यह कितना है आपके पास T and then जहाँ U वाँ तो sin 0 क्या होता है 0 होता है then इसको आप simplify करेंगे तो यह आएगा 1 by 2 sin 2 T upon 4 and minus minus plus T upon 4 so यह इसका Laplace inverse होता है by the help of convolution ठीर अरब so मैं आपके सामने भी एक-दो example ओर लूँगा इस topic फिर अपना आगे पड़ेगे so next यहाँ पे 2-3 question और मैं आपको बताता हूँ कि गन्वलिशन ते और हम किस तर से करेंगे जिसे एक example हो देखिए आप से यह पूछा जाए कि what is the Laplace inverse of 1 upon S square plus A square into S square plus B square यहाँ पे हम S square यह exam में बढ़े पूछे जाता है इस टाइप की questions एक और example लेता हूँ मैं यहाँ पे और वो यह है कि what is the Laplace inverse of S upon S square plus A square into S square plus B square so देखिए students कैसे हम इसका Laplace inverse निकालेंगे ऐसा 1 S की जग़वान अपन भी आता है तो मैं दो questions समझा रहा हूँ से आपको पूरा concept clear हो जाएगा so देखिए हम क्या करेंगे so first we know that Laplace inverse of S square upon S square plus A square कितना होता है cos I mean sorry इसको पन इस तरह से लिखेंगे मैं थोड़ा सा इसको systematic लिख लेता हूँ so Laplace inverse of S upon S square plus A square S square upon B square मैं इसको अलग-अलग लिख लिए we know that Laplace inverse of S upon S square plus A square कितना होता है आपके पास cos A T and Laplace inverse of S upon S square plus B square आपके पास होता है cos B T अलग-अलग Laplace inverse पता है तो इसके product का Laplace inverse कैसे निकालते है so Laplace inverse of S upon S square plus A square S upon S square plus B S square की जो value होती ही वो क्या होती है 0 से T A की जगा हम U रखते है दूसरे की जगा हम T minus U रखते है into D U अब इसका हम क्या करेंगे integration करेंगे बढ़ यहाँ पर formula लगाना पड़ेगा so मैं आपको यहाँ बता देता हूं cos A cos B का formula क्या होता है 1 by 2 cos A plus B minus cos A minus B I mean plus होता है यह इसका formula होता है so यह formula हम यहाँ use करेंगे तो यहाँ यह cos A और cos B है तो क्या हैगा देखिया 0 से T cos इन दोनों को add करेंगे A plus B तो क्या होगा यहाँ पर इसको लिखेंगे पन तो यह यह U common आ जाएगा so this is A minus B into U plus B T आएगा and plus क्या हैगा यह पर दोनों A minus B करेंगे so cos यह हैगा आपके पास A plus U B plus यहाँ पर क्या हैगा minus हैगा so this is minus B T and then इसका D O यह मने फार्मला अपला ही किया last का integration करेंगे so cos का integration कितना होता है sin A minus B into U plus B T upon A minus B plus sin A plus B U minus B T upon A plus B और यहाँ limit रखेंगे 0 से T right so अब हम यह 0 से T limit रखेंगे तो जहाँ पर B U है वहाँ के रखेंगे T तो फस्स यह T रखेंगे तो B T से B T क्या हो जाएगा cancel so यहाँ आएगा आपके पास sin A T upon A minus B next यहाँ पर T रखेंगे तो यहाँ पर T रखेंगे तो B T से B T फिर cancel हो रहा है so यह कितना आएगा sin A T upon A plus B minus जहाँ पर भी U है वहाँ 0 रखेंगे तो sin B T upon A minus B आएगा and then यहाँ U 0 रखेंगे तो sin minus B T so minus sin theta is क्या होता है sin minus theta is minus का sin theta तो यह minus आगे की तरफ आजाएगा so इस तरह से इसको हम solve करेंगे now मैं इसको थोड़ा उपर simplify करता हूँ so is equal to यहाँ पर इसकी value निकालेंगे तो इसकी value कितनी आएगी देखें आप यह sin A T तो sin A T common निकाल लीजे आप so 1 upon A plus B plus 1 upon A minus B मैंने यहाँ पर क्या कर दिया sin A T common निकाला इससी टाप से यहाँ पर मैं 1 upon A minus B minus 1 upon A plus B मैंने यहाँ पर common लिया so यहाँ पर B sorry this is A minus B so यहाँ आएगा आपके पास sin B T now इसका आप L C M लेंगे so L C M लेंगे तो क्या आएगा A plus B B तो B से भी cancel तो यहाँ आएगा 2 A upon A square minus B square sin A T और यह हम cancel करेंगे तो यहाँ आएगा आपके पास minus का 2 B sin B T upon A square plus B square और आगे आपके यहाँ पर 1 by 2 वैसे लिखा हुआ था मैं लिखे ना भूल गया यह आगे formula में 1 by 2 था तो यह 1 by 2 आएगा तो यह 1 by 2 आएगा यह 1 by 2 आएगा तो दिस लिखे 1 by 2 अगे इसको हम simplify करेंगे तो 2 से 2 cancel A sin A T minus B sin B T upon A square minus B square तो दिससे value of this by the help of convolution theorem एक और example आपको समझाने कोशिश करता हूं यहाँ पर सो देखे आप क्या होगा मैं बताना चाहता हूं यहाँ पर Laplace inverse of S upon S square plus A square and इसको आप 1 upon लिख दीजे S square plus B square सो वी आएगा थोड़ चीज यहाँ पर इस पर रहे है तो सो कल लेने के दीज़ में Laplace inverse of this is cos A T and Laplace inverse of 1 upon S square so Laplace inverse of 1 upon S square plus B square is sin B T upon B तो मुझे अलग-लग Laplace inverse मेंने इसका निकाल दिया अब इसके प्रोट्ट का Laplace inverse by the help of convolution क्या आता है S upon S square plus A square 1 upon S square plus B square क्या है यहाँ पर 0 से T cos A U sine जहाँ T वहाँ के आएगा T minus U upon B into D U अब यहाँ फार्मला आपको पतावना चाहिए तो क्योंकि हम इसका integration करना है तो फार्मला यहाँ पर मैं आपको पतादू cos है 1 by 2 sin A plus B minus sin A minus B यह इसका फार्मला होता है यह trigonometry का फार्मला आपको पतावना cos है Sin B का फार्मला होता 1 by 2 sin A plus B minus sin A minus B वह ही फार्मला हम यहाँ यूज करेंगे तो यहाँ आएगा 1 by 2 और यह B तो है आपके पास 0 से T दोनों को add करेंगे, तो इन दोनों को हम add करेंगे, तो यहाँ पर क्या होगा, cos a minus b u plus bt आएगा, sorry this is sign, now minus ka sign, यहाँ पर भी होई होगा, दोनों को हम subtract करेंगे, तो minus minus plus, तो यहाँ आएगा, a plus b u bt minus ka bt into du, now इसका हम integration करेंगे, so 1 by 2 b, sign का integration कितना होता, minus ka cos a minus b u bt upon a minus b minus, यहाँ पर इसका भी minus होगा, तो यह minus minus plus हो जाएगा, cos a plus b u minus bt upon, क्या हैगा यहाँ पर यह, a plus b limit, 0 से t, now अब आप इसके limit put करेंगे, यहाँ पर, so जहाँ पर भी u यहाँ ट रखेंगे, तो bt से bt, cancel, so this is cos a t upon a minus b, यहाँ भी bt से bt cancel, so this is cos a t upon a plus b minus, जहाँ यह, यह वहाँ 0 रखेंगे, 0 रखेंगे तो अपर इसक्या होगा, यह, cos bt upon a minus b, और यहाँ भी 0 रखेंगे, तो, यहाँ cos minus bt बचेगा, so cos minus theta is cos theta, तो कोई फराख पढ़ने वाला नहीं है, तो यह as it is cos bt upon a plus b आएगा, आप देख रहे हैं, दोनों ब्रिकेट लगबक से हैं, अगर हम इसको common निकाले, तो मैं इसको simplify करूँगा, so 1 upon 2b, बटा इसको common निकालेंगे, तो मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, 1 upon a plus b minus 1 upon a minus b into cos a t minus 1 upon a plus b minus 1 upon a minus b cos bt, now, इसको थोड़ा simplify करेंगे अपने एक बार और, so मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, इसको, पास जगह नहीं है, so this is, इसकी value निकालेंगे, तो 1 upon 2b, अब यहाँ यह दोनों बरिकेट लगबक से हैं में, तो इसको common निकालेंगे, तो क्या हैगा देखिया, 1 upon a plus b minus, 1 upon a minus b, तो अंदर क्या बचेगा आपके पास, cos at minus cos bt, now, इसका हमें लिखेंगे, तो 1 upon 2b, यह इदर आएगा, इदर आएगा, तो आप देखरें, a minus b, minus a minus b upon, इसको simplify करेंगे, so a square minus b square, and cos at minus cos bt, and इसको simplify करेंगे, तो आप देखरें, a से cancel हो गया, और minus 2b, तो 2b से 2b cancel, इसको simplify करेंगे, तो आप cancer आएगा, cos at minus cos bt, और एक minus बचेगा, तो इसको में लिखेंगे, b square minus a square, so इस तरह से इस type के questions को हम यहाँ पर solve करतें, मैं एक concept और लूँगा, इस question में फिर इसको में कदम करेंगे, so अभी मैंने आपके सामने बता जाता कि कैसे इस type के questions को हम conversion theorem से help से हम इसका inverse निकालतें, अब मैं आपको बताता हूँ, exam में कभी कभी यह question इस तरह से भी पूछ ले जाते हैं, कि आपको यहाँ पर यह पूछ ले जाए कि S square upon S square plus A square का whole square, तो आप क्या करेंगे, यहाँ कुछ नहीं करना आपको, यह S square plus A square तो यह भी क्या हो जाएगा आपका, A square हो जाएगा, और यह आपका A square होगा, तो हम जानते हैं, इस का Laplace cos A, और यहाँ पर भी B की जाएगा, A हो जाएगा, तो यहाँ क्या हैगा यह? Cos A, T, है ना, तो जहाँ पर भी B है, वहाँ पर आपको क्या रखना है, A रखना है, तो यहाँ हम A रखेंगे, और A रखेंगे, कि यहां पर क्या एगा यह A minus A and A plus A और यहां पर भी क्या आजाएगा आपका यह A आजाएगा तो अब मैं थोड़ा सा आपको यहां बता देता हूँ कि कैसे इसको हम सॉल करेंगे इसको सॉल करेंगे तो यह आएगा 1 by 2 0 से T और यह आपके पास आजाएगा नहीं है तो इसका सीधा सीधा इंटिग्रेशन हो जाएगा आपके पास U कॉस A T प्लस यहां पर इसका इंटिग्रेशन होगा साइन 2 A U minus A T अपान 2 A limit 0 से T और देन इसका हम limit put करेंगे यहां पर इसकी जो value आएगी आपके पास वो क्या आएगी मैं solve कर रहा हूँ सो 1 by 2 यहां limit put करेंगे तो जहां पर भी U A वाँ T रखेंगे तो यहां पर T cos A T और यहां T रखेंगे तो 2 A T में से T गया है तो यहां पर कितना बचेगा sin A T upon 2 A minus this is now second limit second limit में जहां पर भी U A वाँ 0 रखेंगे तो 0 और जहां पर भी U A यहां 0 रखेंगे तो यहां बचेगा sin minus A T तो minus आगया जाएगा तो minus का sin A T upon 2 A and then इसको simplify करेंगे तो यह आएगा आपके पास T cos A T and minus minus plus और twice हो जाएगा तो यह आएगा sin A T upon है और इसको simplify करेंगे तो 1 by 2 यहाँ आएगा आपके पास 80 cos 80 plus sin A T upon 2 A So इस तरह से क्या हम solve करते हैं इसरे अगर यह question में आपसे यह पूछ लिया जाए कि आपको यहाँ पे whole square पूछ लिया जाएगा आपसे कूछें कि what is the laplace inverse of this तो कुछ नहीं करेंगे यहाँ पर हम क्या करेंगे जहाँ पर भी B वहां के रख देंगे हम A रख देंगे तो जहाँ पर भी B वहां A रखेंगे तो देखो क्या फरक पड़ेगा यहाँ पर इस तरह सा जाएगा यहाँ पर B की जगा A आजाएगा so यह A आएगा आपके पास यहाँ पे and then यह A minus A और यहाँ आएगा आपके पास A plus A जहाँ पर भी B वहाँ A put कर दीजिए आप and then इसको आप solve करेंगे मैं यहाँ पर इसको टा देता हूँ so क्या वेलियो आएगी देखिया आपके दा 1 अपान 2 A 0 C T यह कैंसल हो गया यहाँ बचेगा आपके पास sin A T और यहाँ पे आपके पास आएगा sin 2 A U minus A T into D U then इसको आपके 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 पास आएगा sin 2 A U minus A T into D U then इसको आपके solve करेंगे और यहाँ पाएगा cos 2 A U minus A T upon 2 A limit 0 C T and then यहाँ limit put करेंगे so 1 upon 2 A यहाँ आएगा आपके पास T sin A T minus जहाँ यह वाटी रखेंगे तो 2 A T में से एटी गया तो यहाँ आएगा आपके पास cos A T upon 2 A minus जहाँ पर भी U वाँ 0 रखेंगे तो यहाँ यहाँ वाँ 0 रखेंगे cos 2 term तो आप देख रहे हो यह वाली टम से यह वाली टम क्या हो जाएगी cancel so जो हमारा answer आएगा यहाँ पे वो आएगा T sin A T upon 2 A इसका answer आएगा so इस तरह से इस type की questions को हम यहाँ पे क्या करते हैं solve करते हैं so students मुझे लगता है आपको मेरे वीडियो बहुत अच्छे लगने होंगे और आपको अच्छा response लगता है कि हाँ मेरा पढ़ाय आपको समझ में आता है so please comment जरूर करिए क्योंकि आपकी comments हमारी important होता है आपके लिए हम लोग मैनत कर रहे हैं आपसे यह expect करते हैं गुरू दक्षना के रूप में कि आप हमारे जो वीडियो से उनको share करते रहे है और comment जरूर करते रहे है thank you, thank you so much for watching my videos, thank you